एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम लोग समाधान सीरीज के तहत बात करने वाले हैं करंट इनसाइट के संदर्भ में, जिसमें बात होगी 16 जनवरी से लेकर 31 जनवरी के महत्वपूर्ण टॉपिक, जिस पर हम लोग इनसाइट तरीके से, शॉर्ट तरीके से चीज़ों को कवर करने का प्रयास करेंगे। इस सीरीज में हम लोग बात कर रहे हैं सीधी बात, नो बकवास, पढ़े वही जो एग्जाम में आता है। इस धारणा के तहत आपको यह समझने के सबसे पहले आवश्यकता है कि आपने अभी तक जो भी पढ़ा है, किसी भी प्लेटफॉर्म से पढ़ा हो, आप उसमें कौन से महत्वपूर्ण फैक्ट को समझने और उसे याद करने के लिए अंतिम दिनों में रखें, जिससे आप एग्जाम में अधिक से अधिक अंक प्राप्त कर सकें। यही मूल उद्देश्य है इस सीरीज़ का। तो यह डे 3 है। आप इसी सीरीज़ के तहत आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या क्या टॉपिक इंपॉर्टेंट है जो आपके एग्जाम के लिए हम लोग लेकर आए हैं। सबसे पहले इस प्रोग्राम के बारे में कुछ चीज़ें जान लीजिए। यह हम लोग ने क्या किया है, bpsc मुख्य परीक्षा जो जीएस के विषय है, जिसका संक्षिप्त विश्लेषण लगातार कराया जा रहा है। कल इसकी क्लासेज जो आप लोगों ने नहीं देखा है उसे जरूर जाके देख लीजिएगा। विश्लेषित आधारित MCQ series भी कराया जा रहा है। इसके टाइम टेबल को लेकर भी चीज़ें आपको अपडेट करिए जाते हैं, जिसमें history, science, current affairs, geography, Bihar special, polity, economics, कुल मिलाकर 140 प्रश्नों पर हम महत्वपूर्ण रूप से आपके साथ हैं। तो लगातार हमसे जुड़ने के लिए आप हमारे बारकोड को स्कैन कीजिएगा गूगल स्कैनर से, और हमारे प्लेटफॉर्म के विभिन्न सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के साथ साथ जो भी आपको लगता है हमसे जुड़ने की आवश्यकता है, टेलीग्राम से लेकर व्हाट्सएप चैनल से सभी से जुड़ सकते हैं। तो न्यूज़ पर आते हैं। सबसे पहले देखते हैं न्यूज़ आज है जिस पर हम चर्चा करेंगे 16 से 31 जनवरी के न्यूज़ पर या करंट पर हम जिस पर बात कर रहे हैं। जिसे राज्यों का स्टार्टअप रैंकिंग 2022 जारी किया गया था जनवरी में, तो आपको जनवरी में, तो इससे क्या होता है कि यहाँ से प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं। देश में नवाचार को बढ़ावा देने के लिए स्टार्टअप जो कॉन्सेप्ट चलाया गया था, स्टार्टअप इंडिया प्रोग्राम, उसके बाद क्या सुधार हुए, इससे संबंधित आपको न्यूज पूछ सकता है। दूसरा न्यूज है ईरान, पाकिस्तान और बलूच जो उग्रवाद चर्चा में रहा था, इससे संबंधित भारतीय हित प्रभावित हो रहे थे, तो यहाँ से प्रश्न आपसे पूछ सकता है। चाबहार बंदरगाह से आपसे प्रश्न पूछ सकता है, तो आपको यहाँ से ध्यान रखनी इस करंट इवेंट पर। नेक्स्ट है भारत विश्व का चौथा सबसे बड़ा शेयर बाजार बना, तो ये बहुत बड़ी उपलब्धि थी हमारे भारत के लिए। तो इससे संबंधित कुछ न्यूज आपको पूछे जा सकते हैं, सेबी से प्रश्न पूछे जा सकते हैं, तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखने की आवश्यकता है। गंगा सागर मेले और को राष्ट्रीय मेले और बांग्ला को शास्त्रीय भाषा के तौर पर दर्जा देने की बात की जा रही है पश्चिम बंगाल के द्वारा मांग की गई है। तो गंगा सागर क्या है, गंगा सागर मेला क्या है, उसमें शास्त्रीय भाषा कौन कौन सी होती है, इससे संबंधित तथ्य पर हम बात करेंगे। फिर भारतीय लौह अयस्क बाजार में अध्ययन एक रिपोर्ट आता है, तो लौह अयस्क बाजार क्या है, उससे संबंधित क्या चिंताएं हैं, इस पर बहुत ही महत्वपूर्ण रूप से न्यूज में देखने को मिला था। इससे कुछ उपलब्धियां भी साथ जुड़ी हुई हैं, उस पर हम चर्चा करेंगे। भारतमाला के पहले चरण का समय वृद्धि की गई है, तो ये समय वृद्धि किस रूप से की गई है, क्यों की गई है, साथ ही साथ भारतमाला प्रोजेक्ट क्या है, इससे संबंधित फैक्ट आपको जानकारी होनी चाहिए। ध्यान रखिएगा, यूरिया गोल्ड को बाजार में लाने की मंजूरी दी गई। हालांकि 2023 में ही यूरिया गोल्ड को उत्पादन की बात की गई थी, पर बाजार में जो ओपन बाजार होता है उसमें लाने की मंजूरी आपको जनवरी में दी गई है। तो इससे संबंधित चीज़ों को हम देखेंगे, फैक्ट को देखेंगे और अंत में बहुआयामी गरीब सूचकांक जो है नीति आयोग के द्वारा जारी की जाती है, राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक की बात हो रही है, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ से प्रश्न डायरेक्ट आपको आ सकते हैं एग्जाम में। तो इन सारे टॉपिक पर हम चर्चा करेंगे, विश्लेषण करेंगे और शॉर्ट इनसाइट में चीज़ों को कवर करने का प्रयास करें। तो बने रहिएगा हमारे साथ अंतिम समय तक। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, कॉमेंट कीजिएगा जरूर। जो भी चीज़ें आपको लगता है कि आपके लिए बेहतर yukti ias लेकर आया है तो जरूर कमेंट कीजिएगा। हम लोग 100% संतुष्टि के साथ काम करने वाली चीज़ों को आपके सामने उपलब्ध कराते हैं। कुछ कमेंट बहुत बेहतर सुनने को मिल रहे हैं जिससे आपको लाभ हो रहा है। कुछ बच्चे इंटरव्यू तक गए हुए हैं, तो ध्यान रखिएगा सभी का समग्र प्रयास है, आपका सहयोग हमारे लिए अपेक्षित है। चलिए आगे हम बात करेंगे, न्यूज पर आते हैं। सबसे पहले न्यूज को देखते हैं। देखिए, राज्यों की स्टार्टअप रैंकिंग 2022 में जो बात हो रही है उसके संदर्भ में चीज़ों को समझने का सबसे पहले प्रयास कीजिए। क्या समझना है कि अब वाणिज्य और उद्योग विभाग जो ministry of commerce and industry है, जिसे MOCI कहते हैं, तो कमेंट सेक्शन में बताइए इसके मंत्री कौन है। ये सब थोड़ा सा PT fact मेरे साथ आप चलते रहिएगा, एक्टिव मोड में काम करते रहिएगा। स्टार्टअप इकोसिस्टम के समर्थन के लिए राज्यों के रैंकिंग में चौथे संस्करण को क्या किया, जारी किया है। तो यह कौन सा रैंक था स्टार्टअप राज्यों के लिए, ध्यान रखिएगा 14 आपको फोर्थ रैंक जारी किया गया, जिसमें 33 राज्यों केंद्र शासित यूटीज को क्या किया आपसे सबसे बड़े भागीदारी के रूप में देखा गया, अर्थात 33 राज्यों को इसमें शामिल किया गया था। अब टोटल ध्यान रखिएगा, नोट क्या है, वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के तहत उद्योगों के आंतरिक व्यापारिक संवर्धन विभाग 2018 से राज्यों का स्टार्टअप अभ्यास आयोजन करता है। तो ध्यान रखिएगा 18 से ये चीज़ें स्टार्टअप रैंकिंग 2022 आपको जारी की जा रही है, जो आपको समझने का प्रयास कीजिएगा क्यों किया जा रहा है कि जब स्टार्टअप हमारे देश में मेक इंडिया प्रोग्राम चलाया गया था, मेक इंडिया प्रोग्राम चलाया गया था, तो ध्यान रखिए देश में नवाचारी प्रवृत्ति बढ़ी थी, नवाचारी प्रवृत्ति बढ़ी थी, जिससे क्या हुआ, लोगों में निवेश करने के लिए क्षमता विकसित हुई, प्लस आपको क्या हुआ, इनोवेशन करने की क्षमता विकसित हुई। लोग क्या हुए, उसके साथ ही साथ क्या हुए, जो प्रबंधन की बात स्टार्ट हुई कि हम कैसे कम पैसे में आपको अधिक बेहतर नवाचार उत्पाद अर्थात रिसर्च एंड डेवलपमेंट की चीज़ों को लोगों के सेवाओं के लिए उपलब्ध करा सके। तो इस तरह क्या हुआ, एक इकोसिस्टम डेवलप हुआ, इकोसिस्टम डेवलप हुआ किसमें, आपको भारत में डेवलप हुआ, जिससे क्या हुआ, एक स्टार्टअप रैंकिंग कॉन्सेप्ट आपको देने की आवश्यकता है। बहुत से स्टार्टअप क्या हुए, आपको यूनिकॉर्न कंपनियां बनने लगी। तो क्या हुआ, इससे हम क्या और बेहतर मुहैया करा सकते हैं, बेहतर प्रतिस्पर्धा जगा सकते हैं, इसके लिए रैंकिंग की व्यवस्था की गई। तो इसे ध्यान रखिएगा आप लोग, इसके तहत ध्यान रखिएगा, चीज़ों को समझने का प्रयास कीजिएगा। आगे हम बात करें इसके तहत तो राज्यों में केंद्र शासित प्रदेशों 5 श्रेणियों में क्या किया गया, वर्गीकृत किया गया, बांटा गया। तो 5 श्रेणी जरूर याद रखिएगा, आपसे प्रश्न के तौर पर पूछ सकता है। Best performer, top performer, leader और aspiring leader, emerging startup ecosystem. इसके तहत ध्यान रखिए, एक याद रखना नोट, बिगनर लिस्ट जो है पूर्ववर्ती रैंकिंग हुआ करता था, 2019 में इसे बंद कर दिया गया। तो आपको ध्यान रखना अभी वर्तमान में 5 है पर कुल 6 थी, याद रखना इसे। टोटल अगर पूछ ले टोटल कितनी आपको रैंकिंग श्रेणियों में यह रैंकिंग दी जाती थी तो 6 याद रखना, पर वर्तमान में आपको 5 ही दिया जाता है, इसे कम से कम याद रखनी। अगर इसके अतिरिक्त हम कुछ चीज़ों पीटी फैक्ट की बात करें तो ध्यान रखिएगा श्रेणी 1 और श्रेणी 2 बांटा गया। श्रेणी 1 राज्यों के केंद्र शासित प्रदेशों के लिए, अब जो श्रेणी बी है टोटल याद रखिएगा। अगर हम श्रेणी 1 की बात करें तो ध्यान रखना है श्रेणी 1 के संदर्भ में, श्रेणी 1 के संदर्भ में आपको कितनी जनसंख्या होनी चाहिए, 1 करोड़ से अधिक होनी चाहिए, अर्थात इन राज्यों की संख्या 1 करोड़ से अधिक होनी चाहिए तो ही इसकी श्रेणी में आएगा। और बी श्रेणी में 1 करोड़ से कम होनी चाहिए जनसंख्या, तो इस राज्य की श्रेणी में आएगा। बेस्ट परफॉर्मर की बात करें तो गुजरात, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु याद रखिएगा। और यहाँ पर टॉप परफॉर्मर ये श्रेणी में बात करें तो महाराष्ट्र, उड़ीसा, पंजाब, राजस्थान, बिहार। लीडर में आंध्र प्रदेश, असम, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, आपको उत्तराखंड। देखिए बिहार आपको यहाँ पर एस्पायरिंग लीडर में है तो आपको यहाँ इंपॉर्टेंट हो जाता है पीटी फैक्ट में, इसे याद रखिएगा। क्लियर है आपको, बिहार किसमें, एस्पायरिंग लीडर में है। और इमर्जिंग स्टार्टअप इकोसिस्टम में छत्तीसगढ़, दिल्ली और जम्मू कश्मीर आता है। इसी तरह का बी श्रेणी में आपको याद रखना best performer Himachal Pradesh, top performer Arunachal Pradesh, Meghalaya, leader में गोवा, मणिपुर, त्रिपुरा, एस्पायरिंग लीडर में अंडमान निकोबार द्वीप समूह, इमर्जिंग स्टार्टअप इकोसिस्टम चंडीगढ़ से लेकर सब जितने आपको राज्य आपको यूटीज हैं उसके साथ साथ आपको याद रखना है एक सिक्किम राज्य जोड़ देना है, मिजोरम जोड़ देना है, आपको कम से कम 2 राज्य इसके साथ जोड़ देना है। क्लियर हो गया। आपको यह श्रेणी याद रखनी है, खासकर बिहार का कम से कम तो याद रखना है, bpsc की एग्जाम देने जाएंगे तो आपको यह बहुत ही काम देगा। अगर इसके अतिरिक्त हम बात करें स्टार्टअप को प्रोत्साहित करने तो कौन सी पहल की गई है, तो fund of funds FOF योजना की शुरुआत की गई है। स्टार्टअप इंडिया सीड फंड योजना की स्टार्टअप की गई है। स्टार्टअप इंडिया जो इन्वेस्टर कनेक्ट आपको योजना लाई गई है। स्टार्टअप इंडिया इनोवेशन वीक लाया गया है। डिजिटल कॉमर्स के लिए ओपन नेटवर्क प्रोग्राम लाई गई है। फिनिशिंग स्टार्टअप ग्रैंड चैलेंज आपको स्थापित किया गया। स्टार्टअप इंडिया फंड आपको जो दिया जा रहा है जिससे स्टार्टअप बढ़ेगा, जिससे स्टार्टअप के लिए नीतिगत सुधार किए जा रहे हैं, लगातार नवाचारी प्रयास किए जा रहे हैं। स्टार्टअप सेल्स पोस्ट आपको स्थापित किया जा रहा है। राष्ट्रीय स्टार्टअप सलाहकार परिषद गठित की गई है, जो देश में इकोसिस्टम को डेवलप करने के लिए महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। इसके अतिरिक्त ध्यान रखिए आत्मनिर्भर भारत जो एराइज है, अटल न्यू इंडिया चैलेंज के तहत भी प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं। AAMICR rest के कॉन्सेप्ट चलाए जा रहे हैं, जिसके तहत हम देश में स्टार्टअप कॉन्सेप्ट को क्या कर रहे हैं, बढ़ावा दे रहे हैं या प्रणोदित कर रहे हैं, या हम इसको कहते हैं धरातल से लेकर ग्राउंड लेवल से लेकर हाई लेवल तक चीज़ों को पहुंचाने का प्रयास कर। राष्ट्रीय स्टार्टअप नीति 2024 में लाई गई है, जो आपको आने वाले समय में बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। यहाँ से भी प्रश्न आपको पूछे जाएंगे, इस पर विस्तृत हम चर्चा बाद में करेंगे। अगर हम बात करें इसके अतिरिक्त कुछ चीज़ों का, स्टार्टअप पुरस्कार जो था राष्ट्रीय स्टार्टअप 2023, इसमें ध्यान रखिएगा आपको इन स्टार्टअप इंडिया प्रमुख कार्यक्रमों में से एक राष्ट्रीय स्टार्टअप प्रोग्राम 2023 उल्लेखनीय क्षमता प्रदर्शित करने के लिए असाधारण स्टार्टअप समर्थकों को सम्मिलित और पुरस्कृत करता है। यह महत्वपूर्ण रूप से याद रखिएगा। इसके अतिरिक्त ध्यान रखिएगा 2023 के नामांकन स्टार्ट हो गए हैं, तो आपको यहाँ से भी प्रश्न पूछे जाएंगे आने वाले समय में। चलिए नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं, ईरान, पाकिस्तान और बलूच उग्रवाद चर्चा का कारण क्यों है, चर्चा का विषय क्यों। सबसे पहले तो दो तीन कारणों से समझने का प्रयास कीजिए। पहले इसकी रणनीतिक जो है, रणनीतिक स्थिति जो है, जो स्थिति इसके कारण है, यह महत्वपूर्ण है। साथ ही संबंधों को लेकर भी स्थिति आपको देखने को मिलती है। भारत का संबंध आपको ईरान से और अफगानिस्तान से ध्यान रखिएगा इसलिए है कि यहाँ पर सड़क परियोजनाएं हैं, आपको बहुत से आपको इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के प्रोग्राम चल रहे हैं भारत के। तो इस तरीके से क्या होता है, देशों के बीच जो भी स्थिति आएगी तो बलूच जो क्षेत्र है, ध्यान रखिएगा, जो बलूच ईरान, पाकिस्तान और बलूच उग्रवाद का जो कंसेप्ट है आपको पाकिस्तान से लेकर अफगानिस्तान जैसे, ईरान जैसे क्षेत्रों को जो प्रभावित किया है, द बलूच जो आपको क्षेत्र है तीनों को क्या करता है, हमारे भारतीय हितों को प्रभावित कर रहा है। तो इसके साथ तो जो प्रभावित हो ही रहा है अफगानिस्तान, पाकिस्तान और ईरान के संबंध के साथ आपसी संबंध तीनों देशों के, पर भारतीय हित अपने रणनीतिक स्थिति के कारण, साथ ही साथ हम जो प्रौद्योगिकी वहाँ डेवलप कर रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर जो डेवलप कर रहे हैं, रोड इनिशिएटिव जो लिए हुए, परियोजनाएं जो नागरिक परियोजनाएं जो हम लोग कर रहे हैं, उसको लेकर भी चिंताएं व्यक्त की गई थी। इसी कारण यह न्यूज में रहता है, चर्चा में रहता है, जिसको आपको समझने की आवश्यकता होगी। जिसमें हम बात करते हैं पाकिस्तान में बलूच प्रांत जो ईरान रोधी बलूच आतंकी समूह, एक नाम रखिएगा इसका याद, जैश अल अदल, इसने दो कथित ठिकानों पर ईरानी मिसाइलों से, ड्रोनों से हमला किया और ईरान पाकिस्तान के संबंध प्रभावित हुए, जिससे पाकिस्तान और ईरान के संबंध प्रभावित हुए। तो इसे भी ध्यान रखना आप लोग को, क्यों? क्योंकि आपको चीज़ें यहाँ से आगे बढ़कर समझ में आएगी कि बलूच जो क्षेत्र है आपको, जहाँ पर पाकिस्तान के कुछ क्षेत्र, अफगानिस्तान के क्षेत्र और ईरान और अफगानिस्तान के कुछ क्षेत्र क्या है एक दूसरे से प्रतिस्पर्धी करते हैं, जिसके कारण बलूच क्या करता है, बलूच यहाँ पर अलग राष्ट्र का निर्माण की बात करता है, अलग स्वायत्त राज्य की बात करता है। तो यही जो चीज़ें हैं यहाँ से पर चलती है। इसके आगे हमको समझने का प्रयास जैसे जैस अल अदल कौन थे, तो ध्यान रखिएगा यह न्याय के सेना आपको स्वयं को बोलते हैं, न्याय की सेना बोलते हैं। यह सुन्नी आतंकवादी समूह के तौर पर 2022 में अस्तित्व में आया था। तो आपको यहाँ से प्रश्न के तौर पर कुछ चीज़ें आपको अगर पूछेगा तो यहाँ पर पूछा जा सकता है, कोटेशन के बेस में 1 2 3 जो होता है ना कथन में आपको ये पूछा जा सकता है। यह याद रखिएगा, यह मुख्य रूप से ईरान और पाकिस्तान के सीमा दोनों तरफ रहने वाले जातीय बलूच समुदाय के सदस्यों से बना है। तो यह जो बॉर्डर पर जो इधर ईरान है, इधर आपको क्या है पाकिस्तान, इधर आपको देखिएगा अफगानिस्तान में कुछ क्षेत्र, तो यहाँ पर जो सीमा पर जो लोग बसे हुए ना उसी बलूच समुदाय से गठित एक संगठन है जैसे अल अदल। तो इसके तहत आपको चीज़ें आपको मॉडरेट होते हुए दिखती है। फिर समूह में जंदुला संगठन एक शाखा बना जो कई सदस्यों ईरान द्वारा गिरफ्तार किए जाने के बाद इसका प्रभाव कम हो गया। तो इस संगठन का भी नाम आपसे पूछ सकता है। इसके अतिरिक्त ध्यान रखिएगा भारत के हित क्या है, तो भारत के हित समझने के लिए सबसे पहले याद रखिएगा भारत मुंबई से क्या कर रहा है, ग्वादर पोर्ट से होते हुए, सॉरी चाबहार पोर्ट से होते हुए आपको अफगानिस्तान के काबुल तक जाने के लिए जो नवाचारी जो प्रौद्योगिकी डेवलप कर रहा है, शॉर्टकट जो रास्ते अपना रहा है। नहीं तो हमको अफगानिस्तान जाने के लिए क्या करना होगा, हमें अफगानिस्तान होकर इधर से आना होगा, जो बहुत ही खर्च बढ़ता है। इसलिए ईरान के साथ हमारे रिश्ते हमेशा आपको इसी संतुलन, जो संतुलन की स्थिति में बनाकर रखना हो, क्योंकि अफगानिस्तान के रास्ते हम फिर आपको रूस तक जाने का प्रयास करते हैं, रूस से फिर आपको कहाँ है मध्य यूरोप का जाने का प्रयास करते हैं। तो यह जो चाबहार पोर्ट है भारत के लिए बहुत ही रणनीतिक स्थिति पर या स्ट्रेटेजिक लोकेशन पर बेस्ड है। तो आपसे यहाँ से लगातार भारतीय हित कुछ भी इधर होगा तो आपको याद रखना है कि भारत का जो चाबहार पोर्ट में भी हाल ही में वहाँ पर कुछ परमिशन भी दिए गए, तो ध्यान रखिएगा इस कारण भारत के संबंध आपको प्रभावित होते देखते हैं। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा जब इस तरीके के प्रश्न आएंगे तो आपको यहाँ से कुछ चीज़ों को जरूर कवर करने की आवश्यकता हो। जब भारत के लिए निहितार्थ की बात करते हैं तो चाबहार बंदरगाह जैसी परियोजना भारत के लिए भागीदारी को देखते हुए क्या होता है, तनाव का असर ईरान के साथ भारत के संबंधों पर भी पड़ता है। देखिएगा भारत ईरान और संयुक्त राज्य अमेरिका दोनों के साथ अपने संबंधों को संतुलित करते हुए स्वयं को एक कमजोर राजनीतिक स्थिति में पा सकता है। इसलिए क्या होगा कि इस नज़र के बाद यहाँ पर जो स्थिति है आपको बलूच के साथ आपको अमेरिकी हित जो ईरान के साथ है उसको संतुलित करने की आपको आवश्यकता होगी। फिर अफगानिस्तान के मुद्दे अलग है, पाकिस्तान के मुद्दे अलग है, तो भारत एक ऐसे स्थिति में होगा जहाँ पर इसकी कूटनीतिक चालें इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। कूटनीतिक चालें जो हम करते हैं जिसमें हम चेक एंड एंड बैलेंस की स्थिति लेकर चलते हैं तो उसमें आपको ध्यान रखना यहाँ से प्रश्न के तौर पर कुछ चीज़ों को देखा जा सकता है, पूछा जा सकता है। इसके अतिरिक्त जैसे ही चाबहार की बात आएगी तो आपको ये रोड इनिशिएटिव याद रखना, नॉर्थ साउथ ट्रांसफर कॉरिडोर जिसे NSTC कहते हैं। यह क्या करता है आपको भारत के मुंबई क्षेत्र से क्या करता है आपको चाबहार होते हुए आपको क्या करता है ईरान के रास्ते होते हुए आपको रसिया तक जाने का एक रोड बेल्ट देता है, जिसमें हम NSTC route कहते हैं, जो आपको शॉर्टकट देता है रसिया तक, रूस तक पहुंचने का रास्ता। नहीं तो हमें रसिया जाने के लिए जो पुराने रूट है आपको यूरोप होते हुए आपको ऐसे जाना होता है, जो लंबा होता है, बहुत खर्चीला होता है और आपको हमेशा आपको लाल सागर के समय हेती समुदाय का जो आक्रमण होता है, उसके बाद आपको जो स्वेज कैनाल है जो इसमें स्थिति परिस्थिति बस जो समस्या विकट रहती है, जहाँ पर जहाज़ों का फंस जाना, टोल टैक्स जो है, ये सब मुद्दे आपको रहते हैं। फिर WTO का मुद्दा भी आपको, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का भी मुद्दा आपको सामने यहाँ पर रहता है। तो क्या होता है, भारत ने क्या किया, अंतर्राष्ट्रीय उत्तर दक्षिण परिवहन कॉरिडोर स्थापित किया। जैसे आपको ध्यान होगा one belt one road initiative जैसे चीन ने लेकर आया था, भारत भी उससे पहले आपको ये चीज़ें लेकर आया, जहां पर भारत उसके साथ संतुलित कर सकता है, जिसमें रोड का कनेक्टिविटी है, समुद्र का है, रेल का है। ध्यान रखिएगा तीनों कॉन्सेप्ट आपको यहाँ पर भारत लेकर आता है। इसके संदर्भ में कुछ चीज़ें ध्यान रखिएगा। ये कनेक्टिविटी 7200 किलोमीटर है, ध्यान रखिएगा 7200 किलोमीटर जो यहाँ से दूरी इसकी है 7200 किलोमीटर, 4500 मील। एक बहु मॉडल संपर्क परियोजना जिसका उद्देश्य परिवहन नेटवर्क, जहाज, रेल और सड़क की बात करता है, माध्यम से भारत, रूस, ईरान, यूरोप, मध्य एशिया को जोड़ने का प्रयास करता है। तो यहाँ से क्या करेगा, देखिए अजरबैजान जैसे क्षेत्रों को जोड़ता है, यहाँ से फिर वो छोटे छोटे लिंक को कन्वर्ट करेगा, हम रसिया पहुंच पाएंगे, यूरोप पहुंच पाएंगे। इस तरीके से हम एक शॉर्टकट किट आपको लेकर आ पाएंगे। तो ये चाबहार हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जहां पर आपको हाल में बलूच विद्रोह देखने को मिल रहे हैं। तो यह कहीं ना कहीं हमें और भी बेहतर कूटनीतिक स्तंभों को स्थापित करने की बात करता है। आप ध्यान रखिएगा जो आपको यह कॉरिडोर है इसके तहत ध्यान रखिएगा, ये कॉरिडोर जो अंतर्राष्ट्रीय की बात करता है इसके तहत ध्यान रखिएगा चारों ओर स्थलरुद्ध मध्य एशियाई देशों तक पहुंच स्थापित करता है, जहां पर ये सब सारे देश हैं जिस पर आपको यहां से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। चलिए कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा एशिया के स्थलरुद्ध देश कौन कौन से हैं, स्थलरुद्ध देश कौन कौन से हैं मुझे बताइएगा। एशिया में कुल कितने देश हैं, ये सब मैंने पहले भी आप लोगों को पीटी फैक्ट में बता रखा है, तो इसमें आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करने की आवश्यकता है। देखिए जितना जल्दी कमेंट कीजिएगा, एक्टिव मोड में काम कीजिएगा, उतना ही सिलेक्शन की चीज़ें, ये सब चीज़ें बार बार याद हो जाएगी आप लोगों को। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं, नेक्स्ट टॉपिक, भारत विश्व का चौथा सबसे बड़ा शेयर बाजार बन गया है। तो शेयर बाजार क्या है, क्यों ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसे समझिएगा। यह क्या हांगकांग को पछाड़ कर क्या किया, उसे विश्व का चौथा सबसे बड़ा आपको शेयर बाजार बन गया। अगर हम बात करें शेयर बाजार में शेयर बाजार में चुकता पूंजी की, तो ध्यान रखिएगा जितनी बृहद आपको चुकता पूंजी इसकी होगी वहां पर निवेश क्षमता अधिक होगा। ध्यान रखिएगा निवेश क्षमता अधिक होगा, लोग निवेश क्षमता होगा तो क्या होंगे, पूंजी का वृद्धिकरण, अर्थात पूंजी में वृद्धि होगी, पूंजी वृद्धि होगी तो देश में संसाधनों का वितरण, अर्थात हम किस प्रकार से कर सकते हैं, आपको कल कारखाने लगाए जाएंगे, कल कारखाने लगाए जाएंगे, कारखाने लगाए जाएंगे, साथ ही साथ क्या लगाए जाएंगे कल कारखाने के बाद आपको इंफ्रास्ट्रक्चर में डेवलप किए जाएंगे। अन्य जो हमारा कोर सेक्टर है, कोर सेक्टर जिसमें आपको महत्वपूर्ण, आपको कोर सेक्टर में कौन कौन से आते हैं कमेंट सेक्शन में बताइएगा। कोर सेक्टर को क्या करेगा, कोर सेक्टर को और मजबूत करता है। इस तरीके से शेयर बाजार में जो भी पूंजी होगी वो हमारे देश में इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ावा देगा, हमारे देश में निवेश की क्षमता को बढ़ाएगा, हमें अन्य राष्ट्रों में निवेश करने की भी क्षमता को वृद्धि करता है। तो इससे क्या होगा, रोजगार भी वृद्धि होगा, रोजगार भी वृद्धि होगा। ये सब कॉन्सेप्ट साथ में चलते हैं, तो इसे आसान समझिएगा नहीं, ये बहुत ही महत्वपूर्ण इकोनॉमिकल आपको फेलोमेना को क्या करता है, बढ़ा देता है। जिसमें हम जब हम बाजार की बात करते हैं, ब्लूमबर्ग के द्वारा जो हाल ही में सियापा फैलाया था भारत में, याद होगा अडानी के संदर्भ में, इसी के द्वारा आपको यह भी बताया जा रहा है कि हो सकता है ब्लूमबर्ग फिर से कुछ चीज़ें लेकर आए। तो ध्यान रखिए, भारतीय स्टॉक एक्सचेंजों में सूचीबद्ध शेयरों की संयुक्त पूंजी 22 जनवरी 2024 को 4.33 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर से पहुंच गया, जो हांगकांग उसी दिन कितना था, 4.29 ट्रिलियन। तो यह ध्यान रखिएगा आपको, यह 22 जनवरी को इसके आंकड़े को पार कर गया, जिसके आधार पर भारत विश्व का सबसे चौथा शेयर बाजार बन गया। अगर हम अन्य राष्ट्रों की बात करें सूची में तो सबसे ज़्यादा अमेरिका, चीन, जापान है, जिसमें हम अमेरिका की बात करें तो 50 ट्रिलियन है, आपको चीन है 8.4 ट्रिलियन और जापान है 6.636 ट्रिलियन। अगर हम करोड़ में बात करें तो यहाँ ध्यान रखिए आंकड़े भी दिए गए, 4226 लाख करोड़ आपके पास अमेरिका की शेयर बाजार की पूंजी है। और वहीं चीन की 701 लाख करोड़ है, वहाँ जापान 528 लाख करोड़ है और भारत 359 लाख करोड़ के आंकड़े को पार कर दिया। तो इस तरीके से देखते हैं तो शेयर बाजार में अमेरिका सबसे ज़्यादा चुकता पूंजी वाला शेयर बाजार उसके देश में है। तो इस तरीके से आपको कुछ चीज़ें अगर आपको टॉप आपको याद रखनी है तो इस लिस्ट को याद रख लीजिएगा। एग्जाम में अगर आपको कोई मिलान कर देना वाला कूट प्रश्न पूछेगा तो आपको यहाँ से पूछ सकता है। चलिए आगे हम बात करते हैं इसके अतिरिक्त मूल्य के हिसाब से विश्व के सबसे 3 बड़े शेयर के आपको मैंने चर्चा, अमेरिका है, चीन है, जापान। स्टॉक मार्केट वह जगह है जहां व्यक्तिगत और संस्थागत निवेशक stock, share, bonds, exchange trades, funds और डेरिवेटिव क्या जैसे अलग अलग प्रतिभूतियों को लेन देन करते हैं। शेयर बाजार दो प्रकार के, प्राथमिक और द्वितीयक बाजार होते हैं, इसे याद रखिए। जहां शेयर बाजार क्या होते हैं, नए शेयरों को बॉन्ड्स आदि पहली बार जारी किए प्राथमिक बाजार कहते हैं। अगर द्वितीयक बाजार की बात करें, इसके तहत स्टॉक एक्सचेंजों के पहले से ही सूचीबद्ध प्रतिभूतियां, इक्विटी, बॉन्ड्स आदि लेन देन किया जाता है। तो इस तरीके से दो बाजार के शेयर बाजार को वर्गीकृत किया जाता है, जहां पर चीजों को क्या लिया दिया जाता है। इस तरीके से ध्यान रखिएगा।
शेयरों बाजार का विनियमन कौन करता है? सबसे आपको भारतीय प्रतिभूति एवं विनियमन बोर्ड सेबी के द्वारा किया जाता है। यह स्टॉक ब्रोकर, स्टॉक एक्सचेंज जैसे बाजारों के मध्यवर्ती विनियमित करता है। भारतीय रिजर्व बैंक भी क्या करता है? सरकारी प्रतिभूति बाजार के विनियमित करता है। तो आपसे प्रश्न पूछेगा तो केवल यह नहीं दे देना है सेबी, भारत की RBI भी क्या करता है? प्रतिभूति करता है। किस प्रकार के प्रतिभूतियों को बाजार आदि के विनियमित करता है, जो आपको सेबी महत्वपूर्ण रूप से है, पर इसके अतिरिक्त RBI भी अपनी भूमिका अदा करता है। अगर हम बात करें भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड सेबी की, तो इसके तहत ध्यान रखिएगा सेबी 1992 में गठित की गई थी, 12 अप्रैल याद रखिएगा 1992 में। भारतीय प्रतिभूति विनियमन बोर्ड अधिनियम 1992 के प्रावधानों के अनुसार इसे गठित किया गया, जो देश में जो शेयर बाजार को क्या करता है? विनियमित करता है, स्टॉकों को विनियमित करता है, उसके लिए नियम बनाता है, उसके लिए प्रबंधन करता है। अब ध्यान रखिएगा यह क्या है? प्रतिभूतियों के निवेशों के हितों की रक्षा करता है, प्रतिभूति बाजार को बढ़ावा देता है और विनियमित करता है। ये तीन महत्वपूर्ण इसके हित हैं जिस जो आपको सेबी मुहैया कराता है अपने लोगों को। इसके अतिरिक्त ध्यान रखना है, अगर हम इसके अतिरिक्त भी बात करें तो सेबी की संरचना याद रखना, यहाँ से प्रश्न आपसे पूछ सकता है। अब हम बात करें एक अध्यक्ष होगा, कई पूर्वकालिक और अंशकालिक सदस्य के तौर पर भी काम कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त ध्यान रखिएगा सेबी आवश्यकता पड़ने पर महत्वपूर्ण मुद्दों पर विचार करने विभिन्न समितियों का गठन कर सकता है। अगर हम सेबी की बात करें, निर्णय से असंतुष्ट संस्थाओं हितों की रक्षा के लिए प्रतिभूति अपीलीय न्यायाधिकरण जिसे SAT कहते हैं, सेट का गठन करता है। सेट एक पीठासीन अधिकारी तो जिसमें दो अन्य सदस्य होते हैं। तो आपसे प्रश्न पूछ सकता है सेट का निर्माण कौन करता है, तो यह सेबी ही करता है, सेबी के आपको न्यायाधिकरण के तौर पर। जैसे हम लोग ट्रिब्यूनल की बात करते हैं उसी तरह के यहाँ इसे सिविल कोर्ट का समान शक्तियां प्राप्त होती है। तो इस तरीके से समझ, सिविल कोर्ट की शक्तियां क्या होती है कमेंट सेक्शन में बताइए, क्योंकि इस पर पहले भी मैंने न्यूज एनालिसिस में आप लोग सब चीजें बता रखा है। तो मैं उम्मीद करता हूं आप सारे उत्तर ये देने का प्रयास। यह क्या है, क्रिस आपको इंसाइट है, इस पर हर चीज नहीं बताई जाएगी, पर इतना जरूर बताया जाएगा जिससे आपकी चीजों को समझ में आ जाए। अब ध्यान रखिए सेट जो है आदेश से अगर कोई असंतुष्ट होगा तो क्या करेगा, सुप्रीम कोर्ट में अपील कर सकता है, इसे ध्यान रखिएगा। तो क्या होता है, आपको अंतिम न्यायाधिकरण निर्णय नहीं देता, इसके लिए हम सुप्रीम कोर्ट भी जा सकते हैं। इसके अलग ध्यान रखिएगा, अगले टॉपिक पर गंगा सागर मेले को राष्ट्रीय मेले और बांग्ला को क्या किया, शास्त्रीय भाषा दर्जा देने की बात की जा रही। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसे याद रखिएगा। यहाँ से प्रश्न डायरेक्ट पूछे जा सकते हैं, क्यों गंगा सागर मेला भी इंपॉर्टेंट है, शास्त्रीय भाषा भी इंपॉर्टेंट है। अगर करंट में ना पूछे तो आपको कोर सब्जेक्ट में पूछ सकता है। जैसा कि एक बच्चे ने क्या किया, कॉमेंट भी किया था, मुझे बहुत इन सब चीज़ों से समझने का प्रयास कीजिए। जो मेरा कॉन्सेप्ट है सीधा सा है, करंट जो है, करंट है ना, करंट केवल करंट के मुद्दे नहीं होते हैं, मुद्दे के साथ जो उसके कोर टॉपिक होते हैं, उसको भी करंट में ही शामिल करने की आवश्यकता है। यहाँ से प्रश्न, अगर करंट आप 30 पढ़ रहे हैं तो समझिए 30 टॉपिक पढ़ रहे हैं तो 30 कोर टॉपिक भी आपको साथ पढ़ लेनी चाहिए, जिससे होगा फिर 60 टॉपिक आपका क्लियर हो जाएगा। और प्रश्न मान लीजिए यहाँ से प्रश्न पूछते हैं तो कंफ्यूजन आपका नहीं होगा। अगर कम से कम इस फॉर्मेट पर चलते हैं जिसमें यह फॉर्मेट आपको एग्जाम में अंतिम सफलता दिलाएगी तो निस्संदेह आप अच्छी स्थिति में होगा। और यहाँ इस सब चीज़ों को कर लेने के बाद अतिरिक्त करने की आवश्यकता नहीं है। क्लियर है। पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ने बांग्ला के लिए क्या किया, शास्त्रीय भाषा का दर्जा, जो विश्व में 7वीं सबसे बड़ी बोली जाने वाली भाषा है, तो यहाँ से इसके कारण यह मांग करती है। और गंगा सागर मेला के लिए राष्ट्रीय मेला का दर्जा करने के लिए मांग की गई। अब ये ध्यान रखिएगा, बांग्ला शास्त्रीय भाषा के तौर पर मांग करी, इसके अतिरिक्त ध्यान रखिएगा। अगर हम पश्चिम बंगाल की बात करें तो यहाँ लोकेशन से प्रश्न आपको पूछे जा सकते हैं, जैसे हाल में आपको प्रश्न पूछे गए जा रहे हैं, इसके लिए ध्यान रखिएगा जो बांग्लादेश है सबसे पहले आपको किन राज्यों से मिलता है, तो बिहार से सीमा साझा करेगा, झारखंड से सीमा साझा करेगा, आपको असम से, आपको सिक्किम से, इसके अतिरिक्त उड़ीसा से, ये इतना राज्य याद रखना है। उसके अतिरिक्त किन विदेशी राज्यों से करता है, तो भूटान से करेगा, नेपाल से करेगा, बांग्लादेश से करेगा। तो कम से कम भूटान से कौन कौन जिले मिलते हैं वो याद रखना है। भूटान से सॉरी नेपाल से कौन कौन जिले मिलते हैं, भूटान से कौन कौन से जिले मिलते हैं, बांग्लादेश से कौन कौन से जिले मिलते हैं। तो यह प्रश्न आपसे पूछ सकता है। जैसे कूच बिहार आपको, फिर जलपाईगुड़ी आपको याद रखना है, इसके बाद दिनाजपुर, उत्तर दिनाजपुर आपको, उसके बाद मालदा याद रखना है, मुर्शिदाबाद, नदियाँ आपको, इसके बाद कोलकाता का जो उत्तर परगना क्षेत्र है आपको यहाँ से मिलता है। तो इस तरीके से प्रश्न आपको बन सकते हैं। बिहार से कौन मिलता है आपको प्रश्न बन सकते हैं, इसे याद जरूर रखिएगा, क्योंकि ये इस प्रकार के नए ट्रेंड विकसित हुए हैं। तो कम से कम आपको क्या करना है, आपको क्या कर लेना है, प्रश्न के तौर पर चीज़ों को कवर करने का प्रयास कीजिएगा। जैसे लोकेशन बेस्ड प्रश्न इसलिए बढ़ रहे हैं ना कि बच्चे क्या कर रहे हैं इसको याद बहुत अच्छे से कर ले रहे हैं, पर लोकेशन को क्या कर रहे हैं भूल जा रहे हैं कि क्यों हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है किसी राज्य की सीमा, क्यों इंपॉर्टेंट है किसी देश के साथ सीमा। तो यह संबंध संघवादी संबंध के तौर पर मजबूत एक पक्ष है। तो इसे आपको जानने की आवश्यकता है कि आप जिस क्षेत्र में नौकरी करने जाएंगे, जॉब करने जाएंगे, उससे हमारे अलग पड़ोसी राज्य की सीमाएं कौन कौन सी मिलती है, वहाँ पर जातीय, सांस्कृतिक, आर्थिक गतिविधियाँ कैसी है, इसकी पहचान आपको पहले से होनी चाहिए। इसलिए लोकेशन बेस्ड प्रश्न ज़्यादा बढ़ रहे हैं, इसे ध्यान रखिएगा। क्लियर है। चलिए आगे हम बात करेंगे इसके अतिरिक्त गंगा सागर मेला की बात करें तो यह ध्यान रखिएगा, यह मकर संक्रांति में आपको आयोजित किया जाता है, जो मध्य जनवरी का मध्य होता था, 14 जनवरी को मकर संक्रांति होता है, तो उस समय आपको आयोजित किया जाता है। भारत का दूसरा सबसे बड़ा तीर्थ मेला है जो आपको कुंभ मेले के बाद से माना जाता है। ध्यान रखिए, कुंभ मेला के बाद यह दूसरा सबसे बड़ा मेला है। अब इसके अतिरिक्त ध्यान रखिएगा, यह तीर्थ मेला गंगा बंगाल की जो खाड़ी है उसके संगम पर स्थित सागर द्वीप की में आपको आयोजित की जाती है। राजा भागीरथ द्वारा जो गंगा को पृथ्वी में अवतरण का जो स्मरण आपको हमारे पुराने पुराने ग्रंथों में दी जाती है, उसके संदर्भ में यह मनाई जाती है या उसके संदर्भ में ही उसके उल्लास के तौर पर देखी जाती है। अब इस तरीके से देखिएगा, कुंभ मेला हिंदू धर्म के धार्मिक उत्सव है जो 12 वर्षों के उपरांत 4 बार मनाया जाता है, इसे याद रखिएगा।
12 वर्षों के दौरान 4 बार मनाया जाता है। 4 पवित्र नदियों पर किनारे पर मनाया जाता है। हरिद्वार की गंगा नदी पर, उज्जैन की क्षिप्रा नदी पर, नासिक की गोदावरी नदी पर, प्रयागराज में गंगा नदी, यमुना के तट पर जो सरस्वती का संगम है जो प्रयागराज में, ये आपको 4 जगह मनाई जाती है। तो प्रयागराज के संदर्भ में, उज्जैन के संदर्भ में, हरिद्वार के संदर्भ में लोकेशन याद कर लेनी है आप लोगों को। इसके अतिरिक्त अब याद करते अंध्र कुंभ मेला भी मनाया जाता है, जहां पर छठे वर्ष केवल 2 स्थलों पर हरिद्वार और प्रयागराज में आयोजित किया जाता है। तो आपसे प्रश्न पूछेगा कुंभ मेला आपसे कहाँ कितने स्थलों पर मनाया जाता है? 4 में। अर्ध कुंभ आपको कहाँ मनाया जाता है? 2 में। और आपको गंगा सागर मेला, आपको कोटेशन कूट लगा के भी प्रश्न पूछ सकता है। तो इस तरीके से चीजों को याद रखिएगा, समझने का प्रयास कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं, शास्त्रीय भाषा क्या होता है, जिसमें 2004 में भारत सरकार के द्वारा शास्त्रीय भाषा नामक भाषाएं की नई श्रेणी आपको बनाने का निर्णय लिया 2004 में। ध्यान रखिए, शास्त्रीय भाषाओं की नई श्रेणी बनाई जाती है। उसके बाद 2006 में इसमें आपको ध्यान रखना है, इसमें 6 में शास्त्रीय भाषा का दर्जा देने के लिए नए मापदंड निर्धारित किए। अब तक 6 भाषाओं को शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया। इन भाषाओं की बात करें तो ध्यान रखिएगा, जिसमें हम बात करते हैं तमिल की, संस्कृत, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, उड़ीसा, तो ओडिया। तो तमिल 2004 में मिलता है, संस्कृत 2005 में, तेलुगु 2008 में, कन्नड़ 2008 में, मलयालम 2013 में, उड़िया को 2014 में। तो आपसे प्रश्न यहाँ पूछा जा सकता है, सबसे पहले किस शास्त्रीय भाषा को मान्यता दी, तो आपको तमिल को याद रखना। सबसे अंतिम में किसको दी गई, तो अभी वर्तमान में जो सबसे अंत में दिया गया उड़िया को दिया गया। इस तरीके से प्रश्न पूछ सकता है, तो इसे याद रखना है और समझने का प्रयास करना। अगर हम शास्त्रीय भाषा को हम बोलते हैं कि कैसे मिलता है उसको दर्जा, मापदंड क्या है, यह भी इंपॉर्टेंट है। तो पर जो ध्यान रखिएगा, प्रारंभिक साहित्य और लिखित इतिहास अत्यंत पुराना होना, जिसका इतिहास लगभग 1500 से लेकर 2000 वर्ष पुराना होना चाहिए, तभी उसे शास्त्रीय भाषा के रूप में मान्यता दी जाएगी। इसके अतिरिक्त ध्यान रखिएगा, प्राचीन पुस्तकों या पांडुलिपियों के भंडार स्वामित्व जिन्हें पीढ़ियों से विशेष रूप से सांस्कृतिक विरासत के तौर पर महत्व दिया जा रहा है या सांस्कृतिक रूप से यह चली आ रही है, उसे ही आपको शास्त्रीय भाषा के तौर पर आपको वर्गीकृत किया जाता है। एक ऐसी मूल सांस्कृतिक परंपरा की उपस्थिति है जो किसी अन्य भाषण समुदाय में नहीं ली गई है, अर्थात यह अशुद्ध अपनी भाषा के तौर पर जानी जाएगी। ऐसी ही बातें आपको देखने को मिलती है। शास्त्रीय भाषा एवं साहित्य आधुनिक से भिन्न होने के कारण शास्त्रीय भाषा उसके बाद रूपों में उसकी शाखाओं के बीच विसंगति भी हो सकती, इसको लेकर भी आपको ध्यान रखना, मापदंड में लागू किए जाते हैं कुछ तक। नोट याद रखना है, क्या नोट है? भारतीय संविधान की 8वीं अनुसूची जो है, 8वीं अनुसूची में भारतीय गणराज्य की आधिकारिक भाषाओं का सूचीबद्ध करता है, जिसमें वर्तमान में 22 भाषाएं। यहाँ शास्त्रीय भाषा की बात हो रही थी, ध्यान रखिएगा, पौराणिक भाषा, शास्त्रीय भाषा जो आपको 1500 200 2000 के ईस्वी पूर्व की चीज़ों को शामिल करता है भाषा। पर यह 22 भाषाएं आधुनिक भाषाएं भी हो सकती है, ध्यान रखिएगा। जो हम आपको मध्यकालीन भाषा, उत्तर मध्यकालीन भाषाओं के तौर पर भी देखते हैं, प्राचीन भाषाओं के भी संदर्भ में देखते हैं, जो देश में बोली जाने वाली भाषाओं के सूचीबद्ध करता है। तो 8वीं अनुसूची क्या करता है, आधिकारिक भाषाओं को जो सूचीबद्ध करता है, जिसमें असमिया की बात होती है, बंगाली, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकण, मलयालम, मणिपुरी, नेपाल, आपको मराठी, उड़िया, पंजाबी, आपको संस्कृत, सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, बोडो, संथाली, मैथिली, डोगरी। तो ध्यान रखिए इस प्रकार से प्रश्न पूछ सकता है। तो ये क्वेश्चन हमको यहाँ से बताने का प्रयास कीजिएगा, सबसे अंत में किस आधिकारिक भाषा को शामिल किया गया, कौन कौन से आधिकारिक भाषा को शामिल किया गया आपको अनुसूची 8 में। तो चलिए कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट टॉपिक पर हम आते हैं। ध्यान रखिए, सॉरी, भारतीय जो लो अयस्क है बाजार अध्ययन रिपोर्ट लाया, जिसमें हम लो अयस्क के संदर्भ में बात करें तो यहाँ पर कुछ चीज़ों को समझने। प्रतिस्पर्धा जो आयोग है, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग जिसे CCI कहते हैं, लो अयस्क बाजार में प्रतिस्पर्धा जांच पड़ताल करने के अयस्क के तौर पर प्रकाशित किया। अब यहाँ मुख्य रूप से लो अयस्क के संदर्भ में समझने का प्रयास करेंगे। मैग्नेटाइट और हेमेटाइट जैसे लोह ऑक्साइड से बना होता है। लो अयस्क क्या होता है, जो रेडिनेंट होते हैं, उपचायक होते हैं, अत्यंत उच्च तापमान पर गर्म करके प्राप्त किया जाता है। अर्थात दोनों में रासायनिक अभिक्रिया होगी, परिणाम स्वरूप क्या होगा, परिणाम स्वरूप हमें लो प्राप्त होता है, लो धातु प्राप्त होता है। तो मैग्नेटाइट और हेमेटाइट से हमें आगे प्रक्रिया, रासायनिक प्रक्रिया कराते कराते लो अयस्क प्राप्त करते हैं। अब ध्यान रखिएगा, प्रतिस्पर्धा आयोग जो है, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग अध्ययन रिपोर्ट में कुछ तथ्य सामने लाई। क्या दिया है कि भारत अब अयस्क, लो अयस्क में उत्पादन में आत्मनिर्भर हो गया। तो बहुत ही खुशी की बात है, पर चिंता की भी बात इसके साथ देता है आगे। तो ध्यान रखिए, लो अयस्क वैश्विक उत्पादन में भारत की हिस्सेदारी लगभग 7% है। इस तथ्य को जानिएगा। PT फैक्ट यह है, जिसमें चौथा सबसे बड़ा लो अयस्क देश है। यह प्रतिस्पर्धा आयोग के द्वारा इस रिपोर्ट में, अध्ययन रिपोर्ट में कही जाती है। पर इसके साथ ही कुछ चीजें और भी याद रखिएगा। लो अयस्क की खदानें कहाँ का, उड़ीसा है, झारखंड बेल्ट में आपको, उड़ीसा झारखंड बेल्ट में आपको मयूरभंज, कुद्दुझर और गुआ, दुर्ग आपको, सॉरी दुर्ग नहीं इसमें है, सॉरी दुर्ग इसमें नहीं है, तीन महत्वपूर्ण है याद रखिए, गुआ है, मयूरभंज और केदुर। अब मयूरभंज से लगातार प्रश्न पूछे जाते हैं, याद रखिएगा मयूरभंज। तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा मयूरभंज किस राज्य में है। उसके बाद दुर्ग, बस्तर, चंद्रपुर बेल्ट जो आपको यहाँ पर है, चंद्रपुर, दुर्ग और बेलाडीला, यहाँ पर आपको क्या होता है, आपको यहाँ से हमारा लो अयस्क प्राप्त होता है। अगर हम महाराष्ट्र गोवा बेल्ट की बात करें, यह बेल्ट है जिसमें रत्नागिरी, गोवा, चित्रदुर्ग, केंद्रमुख आपको शामिल होता है। लास्ट में या बेलारी, चित्रगुप्त और आपको चिकमंगलूर, टुमकुर बेल्ट आपको शामिल होता है, जिसमें तीनों आपको याद रखना है। इस तरीके से आपको क्या होता है, प्रश्न के तौर पर प्रश्न बनाए जा सकते हैं यहाँ से। तो इस तरीके से बेल्ट आधारित जो लो अयस्कों का बेल्ट है, अर्थात बेल्ट कहने का मतलब एक ऐसा क्षेत्र है जहां पर लो अयस्क पाया जाता है। बेल्ट कहने का मतलब यही है। यह बेल्ट कैसे भी हो सकता है, ऐसा नहीं कि बस बेल्ट का सीधा जो बेल्ट होता है उसी तरीके से होगा। यह यहाँ क्षेत्र है इस तरीके से, इसी क्षेत्र में आपको लो अयस्क का आपको प्राप्त होगा। क्लियर है। इसके अतिरिक्त ध्यान रखिएगा, अगर हम बात करें इसके अतिरिक्त कुछ चिंताएं व्यक्त की है जो भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग है इस लो अयस्क को लेकर। निर्यात बढ़ गया है, ध्यान रखिएगा हाल के वर्षों में लो अयस्क का निर्यात बढ़ा है। स्टील जैसे तैयार उत्पादों की तुलना में लो अयस्क का मूल्य कम होता है, जिसके कारण हमारे क्षति हो सकती है। इसके लिए बात की कुछ कंपनियों ने कैटिव खदानों को, ध्यान रखिएगा कैटिव खदान उसे कहते हैं जो निजी रूप से अपना उपयोग करता है, आवंटन करने के लिए नई कंपनियों को इस बाजार में प्रवेश करने के दौरान बाधाओं का सामना करना पड़ा, तो प्रतिस्पर्धा सही नहीं हो पा रही है। तो इसलिए प्रतिस्पर्धा आयोग क्या कर रहा है, चिंता जता रहा है। देखो भाई तुम लोग समानांतर लेकर आओ। आर्टिकल 14 क्या कहता है, समान व्यवहार करो सबके साथ, तो कंपनियों में भी समान व्यवहार होनी चाहिए। तो यही बात प्रतिस्पर्धा कहता है। हालांकि 14 मत जोड़ दीजिएगा आप लोग, बस ध्यान रखिएगा समझाने के लिए बात की जा रही है। जैसे 14 व्यक्तियों के साथ है वैसे कंपनियों के साथ भी समान व्यवहार होनी चाहिए, प्रतिस्पर्धा समान होनी चाहिए, खुली मंच सबको मिलनी चाहिए, यह बात करता है। अब ध्यान रखिएगा कि कैपिट जो खदान होते हैं कौन होते हैं, किसी कंपनी द्वारा स्वयं के उपयोग के लिए प्रदान की गई खदान है, उसे इस खदान के तौर पर वर्गीकृत किया जाता है। तो यह शब्द आपसे प्रश्न पूछ सकता है। हाल के दिनों में केटिव जो शब्द खदान थे चर्चा में था, कारण क्या था, क्या इसे कहते हैं इस तरीके से। चलिए नेक्स्ट चीज पर समझिएगा भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग क्या होता है। उसके ध्यान रखिएगा यह 2002 के एक्ट के माध्यम से, प्रतिस्पर्धा अधिनियम 2002 के माध्यम से विधि रूप से मार्च 2009 में गठित हुआ। अधिनियम 2002 में बना पर मार्च 2009 से काम कर रहा है विधिवत रूप से। अब ध्यान रखिए राघवन समिति के सिफारिशों पर इसका गठन होता है। तो ये जो आधार पर एकाधिकार प्रतिबंधात्मक व्यापार व्यवहार अधिनियम जिसमें MRTP act कहते हैं 1969 के निरस्त करके ये प्रतिस्पर्धा अधिनियम 2002 द्वारा लागू किया जाता है। 2009 में इसे अधिकार देके आधिकारिक तौर पर काम करने लगता है। तो ये थोड़ा सा पीटी फैक्ट इसके बारे में जानिएगा। संरचना के बारे में बात करें तो प्रतिस्पर्धा आयोग के अनुसार क्या अधिनियम के अनुसार आयोग एक अध्यक्ष होगा, 6 सदस्य होगा। हाल ही में आपको ध्यान रखना है इसके संदर्भ में कुछ न्यूज अपडेट हुए थे जो आने वाले समय में हम चर्चा करेंगे। एक अध्यक्ष 6 सदस्य अर्थात 7 सदस्यीय यह पर आयोग होता है। ध्यान रखिएगा, आपसे प्रश्न के तौर पर पूछ सकता है। अगर हम बात करें यह एक अर्ध न्यायिक निकाय है। अर्ध न्यायिक निकाय का अर्थ बहुत सी चीज़ों से समझा जा सकता है, पर एक बेसिक अंतर होगा, यह मृत्यु दंड जैसे सजा नहीं देता है। बाकी यह क्या करेगा, आपको सजा दे सकता है, किस तरीके से आपको पैसे की सजा दे सकता, जुर्माना लगा सकता है, दंड दे सकता है। दंड का अर्थ मतलब किस तरीके से कारावास की सजा दे सकता है, इस तरीके से किसी प्रकार भुगतान करने की बात कर सकता है। तो आपको यह प्रावधान अर्ध न्यायिक होगा। पूर्ण न्यायिक का मतलब होता है मृत्युदंड, किसी को क्षति मृत्यु तक की घोषणा देना, जैसे सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को प्राप्त है, अधीनस्थ न्यायालय को प्राप्त, इसे याद रखिएगा आप लोग। चलिए आगे हम बात करेंगे इसके सांविधिक प्राधिकारों को परामर्श देने के साथ साथ अन्य मामलों को संबोधित करता है। इसके अध्यक्ष और अन्य पूर्वकालिक होते हैं। इस तरीके से कुछ चीज़ों को समझने का प्रयास कीजिएगा। सदस्यों की पात्रता के संदर्भ में बात करें, इसके अध्यक्ष और सदस्य बनने के लिए पात्रता ऐसी होनी चाहिए, और यहाँ से आपको प्रश्न पूछे जा सकते हैं, ऐसा नहीं कि पूछा नहीं गया, यूपीएससी में कई दफा पूछा है, तो इसे ध्यान रखिए। ऐसे व्यक्ति पात्र होगा जो सत्यनिष्ठा और प्रतिष्ठा के साथ साथ उच्च और साथ उच्च न्यायालय का न्यायाधीश रह चुका है, तो अर्थात उच्च न्यायालय हाई कोर्ट के न्यायाधीश के तौर पर काम कर चुका है, उसे इसका सदस्य या अध्यक्ष बनाया जा सकता है। दूसरा, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के पद पर नियुक्त होने के बाद योग्यता रखता है, तो या उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के पद पर नियुक्त होने की योग्यता रखता है। तो चलिए कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा कि उच्च न्यायालय में न्यायाधीश की नियुक्ति के लिए कौन सा योग्यता निर्धारित किया गया है। तो पॉलिटिकल सेक्शन है, बताइए कमेंट सेक्शन। जिसके पास अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, अर्थशास्त्र, कारोबार, वाणिज्यिक विधि, वित्त, लेखा, कार्य प्रबंधन, उद्योग, लोक कार्य जैसे आपको ज्ञान भी है, तो ऐसे व्यक्ति को भी, नागरिक व्यक्तियों को भी जो इसके पास यह ज्ञान है, जो किसी देश में, भारत में मान लीजिए ऐसे कोई व्यक्ति जिसके पास इससे अखंड ज्ञान प्राप्त है, विख्यात ज्ञान प्राप्त है, तो ऐसे जैसे अमर्त्य सेन को, तो इसका भी अध्यक्ष उसको बनाया जा सकता है। ध्यान रखिएगा, ऐसा नहीं कि केवल न्यायाधीश होंगे तभी बनेंगे। प्रतिस्पर्धा संबंधी विषयों में कम से कम 15 वर्ष विशेष ज्ञान होना चाहिए। ध्यान रखिएगा, 15 वर्ष का विशेष ज्ञान और वृत्तिक अनुभव होना चाहिए। केंद्र सरकार राय के आयोग के लिए उपयोगी होगा। अब यह केंद्र सरकार के राय बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, इसलिए इन सब विवेकीय शक्तियां केंद्र सरकार को इसमें हो जाती है अगर इस क्षेत्र से उसे शामिल करता है तो। यह महत्वपूर्ण से आपको पात्रता है, याद रखिएगा आप लोग। नेक्स्ट टॉपिक के तौर पर आइएगा, हम लोग बात करेंगे अभी नए संशोधित तथ्य जो है इसमें क्या हुए, यह ध्यान रखिएगा। यहाँ से प्रतिस्पर्धा नियम 2002 पारित किया जो 2007 में संशोधित हुआ और इसके बाद दर्ज आपको कुछ अपडेट किए गए, जिसमें प्रतिस्पर्धा अपीलीय न्यायाधिकरण जो था कॉम्पैक्ट की स्थापना की गई, जो नए रूप से कार्य करता है, नए प्रतिस्पर्धाओं को मजबूत करता है, लोग जो कंपनियां उसके बीच समानता की बात करता है। 2017 में ध्यान रखिएगा प्रतिस्पर्धा अपीलीय न्यायाधिकरण, राष्ट्रीय कंपनी कानून अपीलीय न्यायाधिकरण, जिसमें नेशनल कंपनी लॉ जो अपीलमेंट ट्रिब्यूनल है NCLAT तो प्रतिस्थापित करता है। तो यहाँ से प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं, जो कॉम्पैक्ट है किसको प्रतिस्थापित कहते हैं, स्थापित करता है या उसके स्थान पर आता है। तो ये सब थोड़ा थोड़ा सा पीटी फैक्ट याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं, भारतमाला के पहले चरण को बढ़ावा दिया। तो यह महत्वपूर्ण है भारतमाला, क्यों? क्योंकि यह 27-28 के लिए इसका वृद्धि कर दिया गया, अभी 24-25 चल रहा है। तो ध्यान रखिए अगले 2 वर्ष तक ये आपके साथ रहेगा न्यूज में, तो आप तब तक आपका एग्जाम आ जाएगा। ध्यान रखिएगा वित्तीय वर्ष तक इसे बढ़ा दिया गया। भारतमाला प्रोजेक्ट ध्यान रखिए सड़क परिवहन राज्य जो परिवहन राज्य मंत्रालय के अधीन शुरू किया गया। तो ध्यान रखिएगा, मुझे ये कमेंट सेक्शन में बताइए इसके मंत्री कौन है। बहुत ही महत्वपूर्ण मंत्री हैं, लगातार चर्चा में, तो आपको इनको सुनना चाहिए, इनके आइडियोलॉजी को सुनना चाहिए। ये एक अम्ब्रेला योजना कार्यक्रम, ध्यान रखिए राज्य मार्ग क्षेत्र के लिए अम्ब्रेला योजना। अम्ब्रेला योजना क्या कहते हैं, ध्यान रखिएगा। अम्ब्रेला योजना यह होता है ना, आपको देख रहे हैं अम्ब्रेला योजना ऐसे होता है, यहाँ पर बहुत सी चीजें लगी होती हैं, छाता देख रहे होंगे। एक योजना का सोर्स होगा जिससे हम अन्य योजनाओं की पूर्ति करते हैं, अन्य योजनाओं की पूर्ति कर सकते हैं, यह आपको ध्यान रखिएगा। जैसे आपको भारत माला प्रोजेक्ट लाएगा तो इससे क्या होगा, एक तो रोड कनेक्टिविटी, सड़क कनेक्टिविटी बढ़ेगी, सड़क जो है सड़क वृद्धि होगी। उसके साथ हम क्या करेंगे, इसके साथ हम पर्यावरण के लिए क्या करेंगे, कार्य कर सकते हैं। उसके लिए क्या कर सकते हैं, स्वच्छता के लिए काम कर सकते हैं। उसके लिए क्या कर सकते हैं, सड़क सुरक्षा के लिए काम कर सकते हैं, सड़क सुरक्षा के लिए काम सकते हैं। साथ ही साथ हम इसके सड़क के किनारे किनारे वृक्षारोपण की बात करते हैं। तो ये सब जो कॉन्सेप्ट है इसके साथ कई योजनाओं को लागू कर दिया जाता है, इसी को अम्ब्रेला योजना कहते हैं। मुख्य रूप से इसके तहत एक मुख्य योजना होगी, उसके साथ सब योजनाओं को भी लागू किया जा सकता है। उसी के बनिस्बत वो क्या होता है, विकसित होता है। अब जिधर जिधर यह भारतमाला परियोजना जाएगा, उधर उधर अन्य योजनाएं भी उसके साथ विकसित होती चलेगी। तो इस तरीके से अम्ब्रेला योजना बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, इसे याद रखिएगा। 2017 में इसके चरण 1 को मंजूरी दी गई थी, याद रखिएगा। कब लाया गया चरण 1, तो 2017 में। हालांकि ध्यान रखिएगा, भारतमाला प्रोजेक्ट आपको अटल बिहारी वाजपेयी के द्वारा दिया गया एक वृहद योजना थी जिसको लागू नहीं किया जा सका वित्तीय हालात के कारण। पर ध्यान रखिएगा 2017 में इसको प्रथम चरण की मंजूरी दी। इसका उद्देश्य वर्ष 2022 तक लगभग 34,800 किलोमीटर का राष्ट्रीय राजमार्ग अर्थात नेशनल हाईवे का विकास करना, इसके महत्वपूर्ण और संरचना कमी को समाप्त करना था। अगर हम इसके साथ कुछ चीज़ों को ध्यान रखें, नवंबर 2023 तक इस परियोजना में 42% काम हो चुका था। अभी भी हमारे पास 60 आपको 58% क्या है इसके काम पड़े थे पेंडिंग, इसलिए आपको वृद्धि कर दिया गया 27-28 तक। तो आपको यहाँ प्रश्न पूछे जा सकता है। अगर हम भारतमाला की प्रोजेक्ट की बात करें तो यह चार महत्वपूर्ण महानगर है उसको जोड़ने की बात करता है। Delhi to Calcutta, Calcutta to Chennai, Chennai to Mumbai या दिल्ली टू मुंबई, इस तरीके से याद रखिएगा। इसी के साथ पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण कॉरिडोर भी काम कर रहा है, जो आगे मैं चर्चा करूंगा, जहां पर आपको पूरे देश और एक ट्रायंगल, झांसी के पास एक ट्रायंगल बनता है जहां पर आपको ये सारी मिल जाती है रोडें। तो याद रखिएगा, इसके अतिरिक्त आपसे प्रश्न पूछ सकता है, कुछ चीजों को समझने का प्रयास कीजिए। 1 सेकेंड, ये हो गया। चलिए आगे हम बात करेंगे इसके अतिरिक्त भारतमाला परियोजना का उद्देश्य क्या है। तो महत्वपूर्ण उद्देश्य की तरह हम क्या माल ढुलाई को वृद्धि करना, यात्री आवाजाही को बढ़ावा देना, पूर्वोत्तर भारत में कनेक्टिविटी को सुधार करना, मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क जो है विकसित करना जिससे मौजूदा गलियारों की दक्षता में सुधार होगा। हम वस्तुओं के मूल्यों को कम कर सकेंगे, इसका मुख्य उद्देश्य है। यह सब चीज़ें ध्यान रखना। नेक्स्ट है कि इसके तहत याद रखिएगा कहाँ कहाँ जाता है, इसे देखिएगा। आपको श्रीनगर से लेकर आपको जो तिरुवनंतपुरम है उसके अंतिम छोर तक जाएगा। और उसके बाद आपको यहाँ देख रहे हैं गुजरात के आपको क्षेत्र से आपको यहाँ तक पहुँचेगा, जहाँ पर हम बात करते हैं पूरब से पश्चिम उत्तर गलियारा जो नॉर्थ साउथ कॉरिडोर है और ईस्ट और वेस्ट कॉरिडोर है, इसे याद रखिएगा। भारत माला के साथ इसे भी बाद में विकसित किया जाता है। देश में रोड कनेक्टिविटी को बढ़ावा देने के लिए ये जो कॉन्सेप्ट लेकर आया गया है ना, ये कॉन्सेप्ट जो लेकर आया गया बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसे याद कर रखिएगा। देश में इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ावा देने के लिए यह बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है, जहां पर 4 महानगरों को जोड़ा जाता है, 4 कोनों को जोड़ा जाता है, इसके साथ सब महत्वपूर्ण शहरों को भी जोड़ा जाता है। आने वाला 2047 से जो भारत का लक्ष्य है विकसित भारत, उसके लिए महत्वपूर्ण भूमिका अदा करेगा। तो इंफ्रास्ट्रक्चर रोड इनिशिएटिव के बारे में जब भी न्यूज चर्चा में आएगी तो भारत माला प्रोजेक्ट और corridor, north south corridor, east west corridor आपको चर्चा में रहेगी, तो इसे याद रखना है। क्लियर है। अब ध्यान रखिए भारत माला जो चरण 1 है उसके प्रमुख घटक कौन कौन, आर्थिक गलियारे 9000 किलोमीटर का, जिसमें पूर्ण आर्थिक क्षमता का उपयोग करना, इंटर कॉरिडोर और फिर फीडर रूट है 6000 किलोमीटर जो समग्र कनेक्टिविटी सुनिश्चित करेगा। राष्ट्रीय गलियारा क्षमता को सुधार करना 5000 किलोमीटर का, सीमावर्ती सड़कें और अंतर्राष्ट्रीय कनेक्टिविटी 2000 किलोमीटर जिसे जो हमारे बॉर्डर क्षेत्र है वहाँ पर विकसित किया जाता है। तटीय सड़कें और बंदरगाह कनेक्टिविटी 2000 किलोमीटर का, ग्रीनफील्ड आपको एक्सप्रेसवे 800 किलोमीटर का इसके तहत विकसित किया जाएगा। राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना के शेष कार्य 10,000 किलोमीटर तक इसमें किए जाएंगे। तो यह महत्वपूर्ण घटक है, इसे भी याद रखिएगा। नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं। ध्यान रखिए यूरिया गोल्ड बाजार में लाने की मंजूरी, यह महत्वपूर्ण फैक्ट है, इसे याद रखिएगा। जिसमें हम बात करते हैं यूरिया मामलों में मंत्रिमंडलीय समिति, जो आर्थिक मामलों का जो मंत्रिमंडलीय समिति जिसे CCE कहते हैं, ए कहते हैं, यूरिया गोल्ड को बाजार में लाने की मंजूरी की। यहाँ पर जनवरी आपको 2024 में यह मंजूरी दी। हालांकि यूरिया गोल्ड को आपको लास्ट ईयर ही आपको मंजूरी दे दी गई थी आपको 23 में ही। अब सरकार पर्यावरण अनुकूल उर्वरकों को क्या कर रहा है, उपयोग में बढ़ावा देने के लिए पहल शुरू किया है, जो यूरिया गोल्ड लॉन्च किया जाना एक ऐसी ही पहल है। अब यूरिया गोल्ड सल्फर लेपित यूरिया उर्वरक होता है, जो इसका यह जैविक उर्वरक नहीं है, ध्यान रखिए जैविक उर्वरक नहीं, इसमें भी कुछ चीज़ों को समझने का प्रयास कीजिएगा। नाइट्रोजन की आपूर्ति धीरे धीरे करता है, इससे खेतों में नाइट्रोजन की पर्याप्त आपूर्ति सुनिश्चित हो पाती है। इस तरीके से ये चीज़ें होती है। इसके अतिरिक्त ध्यान रखिएगा इससे समानता पहले भी गर्म किए गए यूरिया दानों में पिघले हुए सल्फर के साथ कोटिंग करके यह तैयार किया जाता है। सल्फर कोटिंग खेतों में नाइट्रोजन की अधिकता कहते हैं अत्यधिक दक्षता को वृद्धि करती है, आपूर्ति करती है। तो ध्यान रखिए कोटिंग की जाती है, अर्थात एक दाने पर बाहर से लगाया जाता है। तो आपको ध्यान रखिए जो सल्फर आपको कोटिंग होती है, पौधों के पोषक तत्वों में वृद्धि करती है। इस तरीके से ध्यान रखिएगा। आर्थिक मामलों के कैबिनेट कमेटी जो थी CCEA, वो 28 जून याद रखिए 2023 को आयोजित बैठक में यूरिया गोल्ड नाम का एक सल्फर परत की यूरिया जो सल्फर कोटेड यूरिया के लॉन्च करने का प्रस्ताव को मंजूरी दी थी 28 जून 2023 में, पर बाजार में आया है अभी, ध्यान रखिएगा ये कॉन्सेप्ट आपसे पूछ सकता है, तो इससे कथन से प्रश्न पूछ सकता है, कथन 1 सही है या 2 सही है, इस तरीके से आपको प्रश्न पूछे जा सकते हैं, तो ध्यान रखिएगा। चलिए ठीक है, अगले टॉपिक पर आते हैं। भारत में पर्यावरण अनुकूल जो उर्वरक है महत्वपूर्ण पहल कौन कौन से, तो प्रमाण एक पहल की गई जिसमें PM programme for restoration awareness nourishment and जो एमिलियरेशन ऑफ मदर अर्थ की बात की जाती है, योजना घोषित की गई थी। दूसरा नैनो यूरिया की बात की थी, नीम लेपित यूरिया का उपयोग की मंजूरी दी गई है। प्रधानमंत्री कृषि समृद्धि किसान समृद्धि केंद्र की बात की गई, जिन केंद्रों पर किसानों को उपयुक्त उर्वरक उपलब्ध कराए जाते हैं। गोवर्धन याद रखिएगा, यह योजना चलाई गई थी जिसके तहत हम जैविक खादों के उपयोग की बढ़ावा दे रहे थे। इसके सतत कृषि संबंधित हालिया सरकार की पहल क्या क्या है, राष्ट्रीय सतत कृषि मिशन आपको लाया गया। उसके बाद पारंपरिक कृषि विकास योजना लाई गई, कृषि वानिकी उप मिशन लाया गया, राष्ट्रीय कृषि विकास योजना लाई गई, उत्तर पूर्वीय क्षेत्र हेतु मिशन जैविक मूल्य श्रृंखला विकास जो आपको लाया गया। इसके तहत साथ ही साथ समझने का प्रयास कीजिएगा जो आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडल समिति वो क्या होती है। अब ध्यान रखें cabinet committee on economics affair Bharat सरकार की एक अहम समिति होती है जो वित्तीय जो अनुशासन उसको स्थापित करने के, वित्तीय प्रबंधन करने के लिए, वित्तीय निर्णय लेने से संबंधित होती है। इसमें ध्यान रखिएगा यह समिति आर्थिक मामलों से जुड़े फैसले लेती है, भारत की आर्थिक नीतियों को दिशा देती है। इस समिति में ध्यान रखिएगा मुख्य रूप से प्रधानमंत्री जो अध्यक्ष होते हैं के अलावा गृह मंत्री, रक्षा मंत्री, वित्त मंत्री, विदेश मंत्री जैसे मंत्री शामिल हो सकते हैं, या प्रधानमंत्री के अनुरोध पर और किसी को भी बुलाया जा सकता है उनके आदेश पर। ध्यान रखिएगा बुनियादी ढांचे से जुड़ी परियोजनाओं को, औद्योगिक नीतियों को, अन्य महत्वपूर्ण आर्थिक पहलुओं से जुड़े फैसलों को क्या करती है, अहम भूमिका निभाती है, उसके लिए नियम प्रबंधन करती है। ध्यान रखिएगा जब आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति जो है वर्तमान पहली बैठक 2024 जो नए लोकसभा के चुनाव हुए थे, तो मुझे यह कमेंट सेक्शन में बताइए इस बार लोकसभा का चुनाव तो कौन से क्रम का था। तो यह जो नई गठन हुई सरकार उसके 19 जून 2024 को हुई है। तो पहली बैठक इसकी वर्तमान नई सरकार गठित होने के बाद आपको 19 जून 2024 याद रखना है, इस डेट को हुई है। तो यहाँ से पीटी फैक्ट आपको प्रश्न पूछा जाता है। वर्तमान जो कैबिनेट है आर्थिक मामलों को, उसमें जो मंत्री हैं याद रखिए अध्यक्षता प्रधानमंत्री करेंगे। इसके सदस्यों के तौर पर राजनाथ सिंह, अमित शाह, नितिन गडकरी, सदानंद गोंडा, निर्मला सीतारमन, नरेंद्र सिंह तोमर, रविशंकर प्रसाद, हरसिमरत कौर बादल याद रखिएगा शामिल है। इसके अतिरिक्त ध्यान रखिएगा इसके अलावा एस जयशंकर, पीयूष गोयल, धर्मेंद्र प्रधान इसमें शामिल होंगे। इस तरीके से ध्यान रखिएगा महत्वपूर्ण आर्थिक मामलों के मंत्रिमंडल का गठन आपको जून 2024 में किया गया। आज का अंतिम टॉपिक बहुआयामी गरीबी सूचकांक, यहाँ से आपको डायरेक्ट प्रश्न पूछे जा सकते हैं, इसे याद रखिएगा। जैसे बहुआयामी गरीब सूचकांक 15 जनवरी आपको 2024 को नीति आयोग के द्वारा 2005-6 के से भारत में बहुआयामी गरीबी नामक चर्चा पत्र के द्वारा जारी किया जाता है। नीति आयोग 2005 में यह बहुआयामी गरीब सूचकांक में पिछले 9 वर्षों में ध्यान रखिएगा आपको 24.82 करोड़ लोग बहुआयामी गरीबी से बाहर उभर कर आए हैं। तो इस तरीके से शीर्षक के तौर पर ध्यान रखिएगा।
इसमें ध्यान रखिएगा जो राष्ट्रीय सर्वेक्षण कराए गए थे, जिसमें 2005 और 6 की बात होती है, 15-16 की बात होती है, 19-21 की, इसमें 4 राष्ट्रीय पारिवारिक सर्वेक्षण को डेटा का प्रयोग किया, जिसके आंकड़े के आधार पर हम गरीबी सूचकांक को जारी किया है नीति आयोग के द्वारा। गरीबी रेखा से बाहर निकलने लोगों की संख्या में बात करें तो पहला उत्तर प्रदेश याद रखना, दूसरा बिहार का नाम याद रखना, तीसरा मध्य प्रदेश का। यहाँ से आपको आंकड़े पूछे जा सकते हैं, जिसमें बिहार दूसरा है, तो जिसमें 3.77 करोड़ को बाहर निकाला गया है गरीबी रेखा से बाहर। तो इस तरीके से आंकड़े याद रखने हैं। नेक्स्ट टॉपिक के तौर पर ध्यान रखिएगा राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक क्या है, तो इसे ध्यान रखिएगा। इनमें कुल 12 लक्ष्यों को शामिल किया जाता है, जिसमें हम स्वास्थ्य में बात करते हैं, स्वास्थ्य में, शिक्षा में और आपको जीवन स्तर में। अगर हम वही अंतर्राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक की बात करते हैं, यह आपको 10 लक्ष्यों के तहत जारी किया जाए, जो आपको संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम और ऑक्सफोर्ड गरीबी मानव विकास पहल जो OPHI है उसके द्वारा वर्ष 2010 में शुरू किया गया, जिसमें आपको 10 सूचकांकों को शामिल किया जाता है। 10 सूचकांक जिसमें स्वास्थ्य, शिक्षा, जीवन स्तर पर होते हैं। और ध्यान रखिए तीनों एक ही मानक के आधार पर स्थापित किया है। यहाँ पर स्वास्थ्य, शिक्षा, जीवन स्तर है, स्वास्थ्य, शिक्षा, जीवन स्तर है। पर ध्यान रखिएगा कुछ चीजें जिसके लिए उप श्रेणी बनाई गई है, जिसमें पोषण, स्वास्थ्य में हम बात करते हैं, पोषण, बाल, किशोर मृत्यु, मातृ स्वास्थ्य। यहाँ पर आपको बाल मृत्यु है, पर यह ध्यान रखिए मातृ स्वास्थ्य इसमें शामिल नहीं होता है। इस तरीके से ध्यान रखना। एक अलग है, आपसे प्रश्न पूछ सकता है कि राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी जो सूचकांक है और वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक में कौन से तत्वों में अंतर पाए जाते हैं, कौन कौन से लक्ष्यों में अंतर पाए जाते हैं। एक मातृ स्वास्थ्य याद रखिएगा। अगले में बात करेंगे स्कूली शिक्षा वर्ष और स्कूली उपस्थिति की बात करते हैं, जो दोनों सेम है। अब इसे जीवन स्तर की हम बात करें तो खान पान ईंधन, खान पान ईंधन, स्वच्छता स्वच्छता, पीने की पानी, पीने का पानी, बिजली बिजली, आवास, संपत्ति। यहाँ बैंक खाते याद रखना है, बैंक खाते आपको यहाँ नहीं है, अर्थात दो जो है ना यहाँ पर राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक में आपको अलग देखने को मिलता है, जो वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक में शामिल नहीं होता। कौन कौन? मातृ स्वास्थ्य और बैंक खाते। तो इस तरीके से याद रखनी है आपको टोटल किस तरीके से अंतर आपके प्रश्न हर एंगल से आपको चीज़ों को समझ के जाना। अगर हम बहुआयामी गरीबी सूचकांक के MPI, राष्ट्रीय MPI संकेतकों की बात करें तो यहाँ पर लिस्ट में दिया गया, जो बातें मैंने लिखा है वहाँ पर यहाँ पर दिया गया, तो आप इसके अनुसार भी पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसके अतिरिक्त समझिए नीति आयोग क्या, नीति आयोग 2015 में गठित की गई थी। योजना आयोग के जो उसका संगठन योजना आयोग के स्थान पर यह सहकारी संघवाद की बात करता है, अर्थात हम नीचे से ऊपर की बात करेंगे, ऊपर से नीचे की बात करेंगे। योजना आयोग की तरह नहीं कि हम ऊपर से डायरेक्ट ऑर्डर देंगे, आपको नीचे लागू करनी उसको, ऐसा नहीं कॉन्सेप्ट है। संघवादी राज्यों को भी समान भागीदारी देनी होगी। इसलिए मैं अपने दोस्तों को, अपने स्टूडेंटों को ये बताता हूँ, नीति आयोग वह पत्नी है ना जो संपूर्णता की बात करती है, पूर्णता की बात करती है। और योजना आयोग वह गर्लफ्रेंड थी जो संपूर्ण होने के बावजूद भी आपको मांग करती थी। किसकी मांग करती थी? आपको संपूर्ण होने की। आप जितनी भी चीज़ें दे दो अपने गर्लफ्रेंड को, समझाने के लिए, इसे बुरा मत मानिएगा, समझाने के लिए, गर्लफ्रेंड को जितनी भी चीज़ें आप दे दो वो हमेशा डिमांड करेगी, उसकी संसाधनों की पूर्ति नहीं की जा सकती है, संसाधनों की पूर्ति नहीं की जा सकती। पर पत्नी वो है जो संपूर्ण होकर ही आएगी। रीज़न है कि उसके पास भविष्य के जो नीतियाँ उसके पास होती है कि हम आने वाले समय में हमने वंश जो है, हमारे जो संसाधनों का वितरण कैसे होगा, इसलिए वो क्या करेगी, यहाँ भी मांग बढ़ती है पर आवश्यकता के अनुसार बढ़ती है। ऐसा नहीं जब आपके पास पैसे नहीं है तो आप यहाँ पर नहीं होगी, पर यहाँ गर्लफ्रेंड में ये चीज़ें नहीं। नीति आयोग और योजना आयोग में यही बेसिक अंतर था, इसे समझिएगा। जैसे योजना आयोग पर करोड़ों का संपत्ति दिया जाता था योजना आयोग को, योजनाओं को, किसी भी योजना को लागू करने के लिए वित्तीय प्रबंधन की बात करता था, पर यह प्रबंध ही नहीं कर पाता। रीजन था उसके पीछे यही कि हम नीतिगत फैसले एसी रूम में लिया करते थे। नीति आयोग कर रहा है, राज्यों की भागीदारी को लेकर चल रहा है, उसके साथ मंच साझा कर रहा है, मंचों में जो विवाद होते हैं उसका समाधान की बात करता है, समाधान के साथ सुलझाता भी है, सुलझाने के साथ राय जो दी जाती है राज्यों के द्वारा उसे भी लागू करने का प्रयास करता है। अर्थात यह संघवादी स्वरूप के साथ यह कार्य कर रहा है, इसलिए देखते हैं कि लगातार अच्छे काम कर पा रहा है, अच्छे आंकड़े दे पा रहा है। देश इसके माध्यम से इसके एसेट को निर्माण को क्या, एसेट को क्या कर रहा है, अपने क्षेत्र में उपयोग कर पा रहा है। इसलिए अधिकतम शासन न्यूनतम सरकार के परिकल्पना को यह क्या करता है, आधार देता है, बॉटम अप दृष्टिकोण को जोर देता है, नीचे से ऊपर के कॉन्सेप्ट को यह जोर देता है, यह भी ध्यान रखिएगा। इसके साथ साथ इसके दो हब है, याद रखना है। टीम इंडिया हब राज्यों और केंद्र सरकार के बीच इंटरफेस का काम करता है, उसके ज्ञान और इनोवेशन हब नीति आयोग के थिंक टैंक के भांति कार्य करता है। कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताइएगा कुछ कुछ चीजों का, जैसे नीति आयोग का वर्तमान अध्यक्ष कौन है, नीति आयोग का वर्तमान अध्यक्ष कौन होते हैं? प्रधानमंत्री होंगे, जो भी पीएम होंगे वो होंगे, पर उपाध्यक्ष कौन होगा यह मुझे बताइएगा। सीईओ कौन है अभी वर्तमान में, इसके अंशकालिक सदस्य कौन है, अंशकालिक सदस्य कौन है, पूर्णकालिक सदस्य कौन है, इतना कम से कम मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में। चलिए आगे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद चीज़ों को समझने के लिए, समझाने के लिए। और ध्यान रखिएगा यह अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और भी हमें प्रमोट कर सकते हैं आप लोग, ताकि अधिक से अधिक लोगों तक पहुंच सके। जो सुविधाएं आप लोगों को दी जा रही है और भी बेहतर तरीके पर हम आप लोगों को चीज़ों को दे सके, आसान शब्दों में, आसान चीज़ों को और आसान मूल्य पर। अब 199 में आपको यह चीज़ें दी जा रही है, जिसमें हम जीएस की बात करें, करंट की बात करें, दोनों में पीडीएफ आपको उपलब्ध कराए जाते हैं ऐप पर।
ऐप पर ही उपलब्ध कराए जाएंगे, यह ध्यान रखिएगा। यहाँ पर PDF किसी भी ग्रुप में शेयर नहीं किया जाता। रीज़न उसके पीछे है कि आप मेहनत नहीं करते हैं, नहीं तो इतनी आप लोग मार्केट में PDF पड़ा हुआ है, इतना PDF अच्छे अच्छे कंटेंट है, फिर भी आपके पास कंफ्यूजन होता है कि हम करंट में दिक्कत हो रहा है, जीएस में दिक्कत हो। इसके पीछे का मूल कारण है कि आप मेहनत अपने नज़रिए से नहीं करते। अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो आप अपने नज़रिए से मेहनत कीजिए, अपने आप में सेल्फ में आप काम करना शुरू कीजिए। जो भी कंटेंट उपलब्ध कराए जाते हैं उसका माइक्रो नोट्स जरूर बनाइए, माइक्रो नोट्स जरूर बनाइए। जब आप इस तरह करने लगते हैं, वो माइक्रो नोट्स को क्या करना, हमारे ग्रुप में शेयर कीजिएगा, आपको मेरे द्वारा डायरेक्ट गाइड किया जाएगा। अगर आप ये कर लेते हो सिलेक्शन कैसे नहीं होगा, इसे समझिएगा। यही सब कमी हमारे समय में नहीं हुआ करती थी जो आज हम आपके सामने है। अगर ये सब चीज़ें दूर कर दी जाती है, कहाँ गलती हो रही है, किस तरह प्रकार से हमें अपने नोट्स को मॉडरेट करना, किस प्रकार से थीम रखना, कितना इन शॉर्ट रखना, ये सब अगर जानकारी समय पर दे दी जाती तो हम लोग इतना भटकते नहीं। ज्ञान तो बहुत हो गया, पर हमें क्या हुआ, शासन तंत्र को प्राप्त करने के लिए जो तकनीक होती है वो ही नहीं जान पाए। यही जो आपको एक अधिकारी बनाने का मूल कारक होता है जो हमसे दूर रहा। हम जैसे लोगों के साथ यह घटना हो गई है, इसलिए मैं आपको बात करता हूँ, अपने सेल्फ पर काम करने का प्रयास कीजिए, ज़्यादा अधिक सफलता प्राप्त कर पाइए। चलिए फिर कल मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।